गुड मॉर्निंग फ्रेंड आज मैं एक जातक कथा फिर से लेके आया हूँ। ये जातक कथा बहुत प्राचीन काल की है। प्राचीन काल में एक नगरी थी। उस नगरी में एक गुरुकुल था और उस गुरुकुल के एक आचार्य थे। वहाँ पे कुछ धनी लोगों के और कुछ गरीब लोगों के बच्चे पढ़ा करते थे और वह बहुत अच्छी तरह और बहुत ध्यान और मेहनत से पढ़ाया करते थे। एक दिन गुरुजी ने अपने सब शिष्यों को बुलाया और कहा, बच्चों, मेरे सामने एक समस्या है। बच्चों ने कहा, क्या है समस्या गुरुजी? उन्होंने कहा कि मेरी कन्या बड़ी हो चुकी है, अब मैं उसका शादी करना चाहता हूँ, लेकिन शादी के लिए मेरे पास पर्याप्त धन नहीं है, तो मैं बहुत चिंतित हूँ कि मैं शादी कैसे कर पाऊँ। तो इसीलिए मैं आप लोगों से आज आपकी सलाह चाहता हूँ। बच्चों ने कहा, गुरुवर, इसमें चिंता की क्या बात है, हम में से कुछ बच्चे धनी हैं। उन धनी बच्चों ने अपने आप कहा कि मैं, हम लोग अपने घरों में जाते हैं और अपने पिताजी से धन मांग के लाते हैं और आप उसे गुरु दक्षिणा समझ के रख लीजिए और अपने बेटी की शादी धूमधाम से करिए। तो आचार्य ने कहा, बच्चों, आपका ये जो सुझाव है ये तो है तो बहुत बढ़िया, लेकिन इससे क्या होगा कि आपके जो अभिभावक हैं, आपके जो माता पिता हैं, वह समझेंगे कि गुरु बहुत लालची है, जो मेरे पद और प्रतिष्ठा के लिए अच्छी नहीं है, इसलिए मैं यह स्वीकार नहीं करता हूँ। तो बच्चे फिर से चिंतित हो गए और गुरु भी कुछ समय तक चुप रहे। तो गुरु ने कहा कि अगर आप लोग मेरी मदद करना चाहते हैं तो आप लोग अपने घर जाइए और चुपके से धन उठा के ले आइए। धन तब उठाना है जब कोई देखे नहीं, और ऐसे धन को आप मुझे दोगे तो मैं उससे अपने बच्ची की शादी कर दूंगा। तो जो उनके धनी शिष्य थे वो अपने घर चले गए और उन्होंने कुछ उठा उठा के ला के गुरु को दिया और गुरु ने उसे बड़े प्रेम से रख लिया। तो गुरु ने सोचा कि ये जो मेरे गरीब शिष्य हैं ये गुरु सेवा नहीं कर पाएंगे। तो उन्होंने कहा, बच्चों आप भी जाओ, अपने घर में जो भी है, चाहे थोड़ा है चाहे ज़्यादा है, चाहे कम पैसे की वैल्यू है, आप उसे लेके आओ, तो भी मुझे कोई ऐतराज़ नहीं है, आपकी भी गुरु सेवा हो जाएगी। तो वो गरीब बच्चे भी गए और थोड़ा-थोड़ा अपने घर से सामान लाते गए और धीरे-धीरे गुरु के पास इतने धन हो गए कि उससे वो शादी कर सके। लेकिन गुरु ने नोट किया कि एक शिष्य ने कुछ भी न ला के दिया था। गुरु जी ने उस शिष्य को बुलाया और कहा, बच्चे क्या बात है, तुम्हारे माता-पिता इतने निर्धन हैं कि तुम एक सामान भी न ला सको। उसने शिष्य ने कहा, गुरुवर ये बात नहीं है, आपने कहा कि आप घर में से धन वहाँ से उठाइए जहाँ कोई न देख रहा हो।
तो इसलिए मैं ये धन नहीं ले पाया, क्योंकि मेरे घर में हर समय ऐसा कोई कोना नहीं होता जहाँ कोई नहीं होता है। गुरु ने कहा, देखो बच्चे, ऐसा मत कहो, कभी ना कभी तो कुछ समय होता है जहाँ पे कोई नहीं होता है और तुम उठा के ला के दे सकते हो। उसने कहा, गुरुजी ऐसा नहीं है, बहुत बार ऐसा होता है कमरे में कोई नहीं होता है, लेकिन फिर भी मैं धन नहीं उठा पाता क्योंकि मैं धन उठाने जाऊँ तो कोई नहीं देख रहा है, तो ईश्वर देख रहा है। लेकिन अगर मैं ईश्वर को भी न मानूं कि ईश्वर का कोई अस्तित्व तो नहीं है, तो भी वह तो मैं तो देख रहा हूँ। मैं जब देख रहा हूँ तो मैं अपने आप को बेईमानी करते हुए कैसे देख सकता हूँ? इससे मुझे बुरा असर होगा मेरे ऊपर, इसलिए मैं धन न ला सका। गुरु उसकी बात सुनकर बहुत प्रसन्न हो गए और गले से लगा लिया, कहा कि बच्चों, मुझे धन की कोई आवश्यकता नहीं थी, मैं तो तुम लोगों की परीक्षा ले रहा था। मैं अपने शिष्यों में से एक ईमानदार, शालीन और सर्वोत्तम शिष्य को खोज रहा था और वो आज मैंने खोज लिया और मैंने आज डिसाइड किया है, आज निश्चित किया है कि मैं तुम्हारे साथ अपनी कन्या का विवाह करूँगा। तो कहानी तो यही ख़त्म हुई, लेकिन कहानी से शिक्षा क्या मिली? कहानी से शिक्षा यह मिलती है कि हम जब भी कोई पाप करते हैं, कुछ भी गलत करते हैं, तो ईश्वर तो देखता ही रहता है, लेकिन हमें विश्वास नहीं होता कि ईश्वर भी कोई होता है या नहीं होता है। तो ईश्वर को अगर हम विश्वास न करें, हम लेकिन हम तो देख ही रहे होते हैं। जब हम देखते हैं तो हम जब चोरी करते हैं तो हम अपने आप की निगाहों में कलुषित हो जाते हैं, अपने आप ही अपने आप को बदनाम कर लेते हैं और इसका परिणाम हमारे मस्तिष्क पे पड़ता है और हम चोर बन जाते हैं, हम अपने निगाह में अपना आत्मसम्मान खो देते हैं। तो हमें अपना आत्मसम्मान बचाने के लिए हमें ऐसा कोई कार्य नहीं करना चाहिए जहाँ कोई नहीं देख रहा हो। जहाँ कोई नहीं देख रहा है तो वहाँ हम देखते हैं। तो आज की जातक कथा ख़त्म हुई। अगर आपको ये जातक कथा पसंद लगे तो आप इसको खुल के शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और मेरी इस कहानी को सुनने के लिए अगले कहानी का इंतज़ार कीजिए। धन्यवाद, धन्यवाद।